एवरगरेन मसाला चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें मेरे लिटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है हलो दोस्तों कैसे हैं आप सबी लोगों का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है आज मैं फिर से आप लोगों के सामने एक ये बहुत ही यम्य रेसिपी के साथ हाज रवी हूँ, जो कि आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा, ये बहुत स्वादिस्थ है यम्य होता है खाने में बहुत ही जलदी बन जाता है instantanly बन जाता है अगर आप चावल और दाल खा करके बिल्कुल परिशान हो चुके हैं और कुछ नया खाने का मन कर रहा है दोस्तों तो मेरी ये रेसिपी जरू ट्राय करें इस रेसिपी का नाम है वेज पुलाव रेसिपी इसमें जादे इंग्रिडेंस नहीं लगते हैं दोस्तो आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें सबजियां जो है एड कर सकते हैं और बिल्कुल इंस्टेंटली इसे बना सकते हैं इसमें आपको चावल बनाने की कोई ज़रूत नहीं है आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं तो इसका इंग्रिडेंस जो हमने लिया है वो एक बार आप न measurement के साब से ही अच्छा हमारा पुलाव वनेगा तो उसको हमें अच्छे से वाश करना है पानी से ताकि इसकी अंदर जो भी powder जो भी भार के chemicals मिले होते हैं वो अच्छे से निकल जाएंगे तो इसे हमें अच्छे से वाश करना है बिल्कुल इस तरह से रब करके हांथों से ताकि इसमें polish फेगरा कोई भी हो वो निकल जाएगा तो इसे हमें दो बार पानी से wash करके पानी फेक देना है और तिसरी बार के पानी में हमें इसे 10-15 मेर तक सोख होने के लिए छोड़ देना है 15 मेर तक छोड़ दे सोख होने के लिए जब तक पानी हमारा चावल सोख होगा तब तक हमें next process में चलते हैं next process में एक cooker में मैंने तेल रखा है दो से तीन चमच आप तेल की जगह घी यूज़ कर सकते हैं अगर आप घी खाते हैं तो तेल जैसे हलका गरम हो जाएगा दोस्तो उसमें मैंने 1 by 3rd spoon जीरा लिया है खड़ा मसाला में मैंने तेज़ पत्ता लिया है long, ilachi, dal chini और ये बड़ी वाली ilachi लिया है इसको डालने से क्या होता है खुश्बू बहुत ही अच्छा आता है पुलाओ में जो खुश्बू आता है इसी की बदोलत आता है तो इन्हें लगभग हमें 20 सेकेंड तक भून लेना है इसको भूनने के बाद इसमें हमें मसाले एड़ करनी है मसाले में मैंने 1 by 3rd स्पून रेट चिली पौडर लिया है कलर के लिए बिलकुल थोड़ा सा हल्दी पौडर डाल दे अगर आप नहीं भी डालेंगा हल्दी पौडर तो कोई बात नहीं है ब्लैक पेपर यानि की गुलगी का पौडर डाल दे इसको पर जीरा पौडर 1 by 3rd स्पून कोरियंडर पौडर 1 by 3rd स्पून इसको डाल करके इसे लगभग थोड़ा सा 10 सेकेंड तक हल्का सब भून ले फिर इसमें मैंने अद्रक लिया है काट करके अद्रक डाल देजिए एक इंच के अद्रक को मैंने अच्छे से पारिक से काटा था एक हरी मिर्श डाल देजिए और इसके बद प्याज डाल देजिए एक प्याज मैंने लिया है मीडियम साइज का प्याज काट करके लिया है और इसे पहले लगभग एक मिनट तक भून ले अच्छे से यह प्याज अच्छे से भून लेगा भूना जाएगा एक मिनट तक उसके बाद इसमें हमें इसमें अपनी पसंद के साब से सब्जी आइड कर सकते हैं मैंने टमाटर लिया है यह गाजर लिया है दम छोटा सा मेडियम साइज का गाजर यह आप मेरे पास लहसन का पत्ता था कब उसको कट कर से डाला है और हरी वाली मटर अगर आपके पास मटर अभी है अब सिजन तStudent का टाली मिद्र नहीं तो इसके हैं यह मार्त बिया है मार को लेकरके डाल दे इनको डालने के बाद हमें इससे 2 मिन अचे बूनने के बाद इसमें हमारा मारा शुक यह चावल जा उसे add कर दे और जितना आपने चावल लिया है से उसी cup से measurement करे और उसका double पानी डाले double इसलिए डालना है क्योंकि हमें इसमें vegetables भी कुछ-कुछ add किये हैं तो उसकी हिसाब से हमें double पानी लग जाएगा तो जितना चावल है उसका double पानी डाल करके अच्छे से इसको मिला दे नमक स्वात किसाब से रख दे नमक स्वात किसाब से रखने कवाद अच्छे से मिला दे और फिर इसका cooker का जो lead होता है धकन होता है उसे बंद कर दीजिए ध्यान दे दोस्तों इसको ज़्यादे CT नहीं आप हैं लगाना है एक CT लगने तक हमें wait करना है एक CT हमारे जैसे इसमें आ जयेगा फिर हम गैस को off कर देगे तो यह देखिए Хáis को आशका है अलग लग हैं और लंबे लंबे हुए बहुत ज़्यादा यह देखिए हमारा वेज पुलाओ बनकर इंस्टेंटली बनकर रेडी हो चुका है इसमें ज़्यादा परशान होने की बिल्कुल भी जरुवत नहीं दोचते और यह बिल्कुल ऐसे भी आप खा सकते हैं आपको दाल बहुत ही यम्मी और बहुत ही स्वाधिस रेसिपी है मैंने ट्राइ किया है दोस्तों मैंने मेरी फ्रिंट्स लोग को खिलाया है उन्हें भी बहुत पसंद आया है तो उमीद करती हूं कि आपको भी यह वेजपलाओ पसंद आएगा और आज ही आप अपने घर पे चाहें त ट्राइ कर सकते हैं बहुत ही यम्मी है बहुत ही रलिश्यस है बहुत खाने में मज़ेदार है बिल्कुल अलग हटके है तो उमीद करती हूं आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों और अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेर और जादे-च्यास पादिजे तापके आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले आ सके और इसी उमीद के साथ कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो मिलती है एक नई वीडियो के साथ अपना ध्यान रखिए हल्दी खाईए सेहत मन्द रहिए टेक केर बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ झाल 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 झाल